Hi everyone, welcome to my channel. आज के इस वीडियो में मैं शेयर कर रही हूँ आपके साथ में मेरे डिश वॉशर का रिव्यू। आप लोगों के ढेर सारे रिक्वेस्ट आए थे, सोना जल्दी ये वीडियो बनाओ, हमें भी जानना है आपको कैसा लग रहा है डिश वॉशर। पर मैंने थोड़ा सा टाइम लिया, दो हफ्ते का टाइम लिया ताकि मुझे आइडिया लग जाए कि क्या क्या इसके प्रोज एंड कॉन्स है, कैसे इसे यूज़ करना है, सारे फंक्शंस को मैं समझ जाऊँ, तभी तो मैं आप लोगों को सजेस्ट कर सकती हूँ। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊँगी कि मैंने एल जी ही क्यों सिलेक्ट किया, मैं कैसे इसे यूज़ करती हूँ, क्या मैं इससे खुश हूँ या नहीं, मुझे क्या क्या इसमें कमियाँ लग रही हैं और आपको क्या ये अपने घर के लिए खरीदना चाहिए या नहीं, क्योंकि एक बड़ा इन्वेस्टमेंट है और अभी इंडियन हाउस होल्ड में ये उतना भी कॉमन नहीं हुआ है जितना कि बाहर की कंट्रीज़ में है। तो इसलिए थोड़े से मन में बात तो रहती है कि क्या लिया जाए या नहीं लिया जाए, क्या हमारे तरीके का जो खाना बनता है वैसे वाले बर्तन ये साफ कर पाएगा या नहीं कर पाएगा, है ना। आपके दिमाग में भी यही तो चलता रहता है, मेरे दिमाग में भी यही सब बातें थी। तो उन सभी सवालों का जवाब मुझे मिल चुका है। तो चलिए अब लेट नहीं करते हैं और आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। कई सारे डिशवॉशर चेकआउट करने के बाद फाइनली मैंने अपने किचन के लिए एलजी का डिशवॉशर लिया। उसके पीछे सबसे बड़ा कारण ये था कि मुझे ऐसा लगता है कि इंडियन कुकिंग के हिसाब से इसे बनाया गया है। तो जिस तरीके से हम खाना बनाते हैं, हमारे खाने में ज़्यादा ऑयल होता है, फ्राई होता है, तो ये इंडियन कुकिंग को ध्यान में रखते हुए इन लोगों ने डेवलप किया है। इसीलिए इसमें जो ट्रू स्टीम की फैसिलिटी है और क्वाड वॉश की फैसिलिटी है वो मुझे बहुत अच्छी लगी। ट्रू स्टीम की वजह से क्या होता है, पानी के धब्बे नहीं रहते हैं बर्तन धुलने के बाद, और क्वाड वॉश जो है वो क्लीन करता है हर एक एंगल से। साथ ही साथ में इसमें ईजी रैक दिया हुआ है, फोर वॉशिंग आर्म्स है। चलिए मैं आपको यहाँ पे डायमेंशन दिखा देती हूँ, इन केस अगर आप अपने किचन के लिए प्लान कर रहे हैं तो कितना आपको छोड़ना है, लंबाई चौड़ाई कैसी रखनी है वो आप एक बार ही चेकआउट कर लीजिए। अंदर की तरफ दो बास्केट है, ऊपर छोटे हाइट के बर्तन के लिए, नीचे लंबे हाइट के बर्तन के लिए। ये कम्प्लीटली रिमूव भी होते हैं क्लीनिंग पर्पस के लिए। यहाँ पे देखिए तो बास्केट दिया हुआ है चम्मच और कांटे रखने के लिए, वैसे अंदर में भी आप रख सकते हो अगर कम क्वांटिटी में है तो। उसके साथ ही मैं आपको हर दिन वॉशिंग से पहले पाउडर डालने के लिए यहाँ पे जगह दी गई है। यहाँ पे देखिए मेटल ब्लेड्स भी है। साथ ही साथ में सबसे अच्छी बात ये लगती है मुझे डिशवॉशर की कि इसका जो टाइन्स है वो बहुत ही फ्लेक्सिबिलिटी आपको देते हैं। जैसे आपको बहुत सारे प्लेट्स अगर डालने होंगे तो सारे टाइन्स को आप ऊपर कर सकते हैं। बड़े प्लेट हैं तो उसके लिए यहाँ पे देखिए आपको गैप ज़्यादा मिल जाती है, छोटे प्लेट है तो उसके लिए आपको इसको पतला करके भी आप रख सकते हो। और अगर आपको नहीं धोने हैं प्लेट्स और कढ़ाई कुकर वगैरह रखना है तो सारे टाइन्स को आप बंद कर दीजिए। तो यहाँ पे आप कढ़ाई कुकर और बड़े बर्तन सारे रख सकते हो, पतीले रख सकते हो। तो ये बहुत ही अच्छा लगता है मुझे। तो चलिए बात करते हैं वॉशिंग साइकिल की। तो पहला है ऑटो। अगर आप ऑटो मोड यूज़ करते हो तो ये खुद ही सेंस करता है कि बर्तन कितने सॉइल्ड हैं और ये कितनी देर इसको चलाना चाहिए, तो एक ऑप्टिमाइज्ड कोर्स ये रन करता है। नेक्स्ट है इंटेंसिव केयर। तो अगर हेवीली सॉइल्ड डिशेज हैं जैसे कि कुकर है, कढ़ाई है, आपने डीप फ्राई किया, नॉनवेज बनाया, तो वैसे केस में आपको इंटेंसिव ही चूज़ करना चाहिए। फिर आता है डेलिकेट। तो जैसे नाम से ही चल रहा है पता कि डेलिकेट डिशेज के लिए है, जैसे कि बोन चाइना हो गया या फिर शीशे के आइटम्स हो गए, तो उसके लिए आप डेलिकेट मोड चूज़ कर सकते हो। फिर आता है इको। तो इको में सफाई भी अच्छे से होती है, ड्राइंग भी अच्छे से होता है, पर ये एनर्जी एफिशिएंट है और वाटर कंजप्शन भी इसमें कम होता है। उसके बाद आता है रिफ्रेश मोड। तो अगर ऐसे कोई भी बर्तन है जिसको आपने बहुत टाइम से यूज़ नहीं किया है, पड़ा हुआ है, तो उसको धोने के लिए, उसको वार्म करने के लिए आप रिफ्रेश मोड यूज़ करते हो।
नेक्स्ट आता है टर्बो। तो टर्बो जो है वो साइकिल ऐसा है जो क्लीन करता है कुछ कम जो डिशेस ख़राब होते हैं, जैसे कि अगर आपने सिर्फ एक छोटा सा पैन डाल दिया, एक थोड़ा सा डिशेस डाल दिया, कुछ कटोरियाँ हैं, चम्मच है, तो मतलब बहुत ज़्यादा हेवीली सॉइल नहीं है, वहाँ पे आप टर्बो यूज़ कर सकते हो। इसके साथ में कुछ और भी फंक्शन है, जैसे कि हाफ लोड है, इनकेस आपने सिर्फ ऊपर भी बर्तन रखे हो या नीचे रखे हो तो आप हाफ लोड पे भी इसको चला सकते हो। तो बहुत सारे ऑप्शन है, धीरे धीरे आपको चेकआउट करोगे तो आपको आइडिया लग जाएगा यूज़ करते करते। जैसे कि एनर्जी सेवर हो गया, फिर इसमें स्टीम का भी ऑप्शन है, तो कोई भी मोड सिलेक्ट करके, जैसे कि ऑटो मोड मैंने सिलेक्ट किया है, उसके साथ में अगर मैं यहाँ पे स्टीम प्रेस कर दूंगी तो ज़्यादा स्टीम इसमें आ जाएगी। उसके बाद जैसे हाई टेम्परेचर है तो अगर आपको हाई टेम्परेचर में वॉश करना हो तो वो भी आप सिलेक्ट कर सकते हो, एक्स्ट्रा ड्राई भी आप सिलेक्ट कर सकते हो। तो अलग अलग मोड के साथ में ये एक्स्ट्रा फंक्शंस दिए हुए हैं जो आप सिलेक्ट कर सकते हो। वैसे हर मोड पर ये नहीं चलता है तो वो आपको देखना पड़ेगा कि इसके साथ में आप इसको पेयर अप कर सकते हो। तो यूज़ करते करते धीरे धीरे आपको आइडिया बिल्कुल लग जाएगा। तो यही इसका एलईडी पैनल है जहाँ पे सारे फंक्शनैलिटीज़ दिए हुए हैं। आपको ब्रोशर मिलता है इसके साथ में, तो उसमें पढ़ के भी आप समझ सकते हो और डेमो वाले जो भैया आएंगे वो भी अच्छे से समझा ही देते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं आती है। तो यहाँ पे देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ कि अगर मैं ऑटो मोड सिलेक्ट करती हूँ तो कितना टाइम लगता है, तीन घंटा और पंद्रह मिनट यहाँ पे दिखा रहा है। उसके साथ में मैंने स्टीम सिलेक्ट कर लिया ऑप्शन, अगर मैं स्टार्ट दबा दूंगी तो ओवरऑल ये हमको दिखा रहा है तीन घंटा और अड़तीस मिनट लगेगा। पर अगर मैं यहाँ पे टर्बो यूज़ कर लूँ साइकिल तो सिर्फ एक घंटा और चालीस मिनट ये मुझे दिखा रहा है। तो टर्बो में मतलब कम टाइम में भी आप वॉश कर सकते हो। इसके साथ में आपको खरीदना पड़ता है डिश वॉशिंग सॉल्ट और Detergent और ये Rinse aid, ये फ्री नहीं आता है, अलग से आपको लेना पड़ता है। वैसे मैंने आपको लिंक दे दिया है इनके साथ अगर आपको परचेज करना हो। इनमें से आपको जो सॉल्ट है वो वाटर सॉफ्टनर की तरह काम करता है, उसको आपको पीछे की तरफ डालना है और Detergent को आपको हर वॉश से पहले डालना है और Rinse aid भी आपको हमेशा नहीं डालना है, कब कब डालना है वो मशीन आपको इंडिकेट कर देता है। अगर आपने ऐप रखा है तो ऐप में भी आपको पता चल जाएगा। तो बेसिकली यही तीनों चीज़ इसमें आपको डालने रहते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे आपको दिखाती हूँ कुछ बर्तन रख के और धो करके कि कैसा ये सफाई करके हमें देता है। I am sorry अगर ये बर्तन बहुत ज़्यादा गंदे आपको लग रहे हों, पर मैं क्या करूँ, डेमो के लिए मुझे आपको ये दिखाना ही पड़ेगा। तो अलग अलग बर्तन मैं आपको यहाँ पे रख के दिखा रही हूँ जो बहुत ज़्यादा गंदे हैं, जैसे कि ये डोसा बैटर का हो गया, उसके बाद में कुकर है मेरे पास में, कुछ पतीले हैं, तो जो हमारे इंडियन कुकिंग में लगते हैं वो सब यहाँ मैंने डाल दिया है। तो अगर प्लेट्स नहीं है, सिर्फ ये डाल रही हूँ तो मैं इसको हाफ लोड में भी धो सकती हूँ, पर अगर मुझे प्लेट्स भी डालना है और बर्तन डालने हैं तो ऊपर वाले रैक में मैं कुछ छोटे छोटे जो बर्तन हैं उसे ऊपर ट्रांसफ़र कर दूँगी ताकि नीचे जगह बन जाए प्लेट्स रखने के लिए। पर अगर सिर्फ इतने बर्तन होते तो हम हाफ लोड में भी इसको चला सकते हैं। तो ये फंक्शन बहुत ही अच्छा लगता है मुझे। अब यहाँ पे कुछ कटोरियाँ हैं उसको मैं ऊपर शिफ्ट कर दूंगी। तो ये आपको 10 से 15 मिनट मतलब लगेगा स्टार्टिंग में समझने में कि क्या क्या रखा जाए, बाद में एक बार आदत लग जाएगी तो 2 से 3 मिनटों में ही आप आराम से सब कुछ सेट कर लोगे कि कब कहाँ रखना है, कटोरी कहाँ रखनी है, हाइट कैसे एडजस्ट करना है। पर स्टार्टिंग में थोड़ा सा टाइम लगता है देखने के लिए, क्योंकि अच्छे से अगर बर्तन ना रखा जाए तो फिर सफाई हो नहीं पाएगी। तो बर्तन को आपको उल्टा करके ही रखना है, ध्यान रखिएगा, तभी सफाई हो पाएगी। प्लेट्स को भी अच्छे से आपको एडजस्ट करना पड़ेगा। अब जैसे यहाँ पे देखिए मुझे हाइट वाला प्लेट अगर रखना है तो मैं ऊपर वाले ट्रे की हाइट को ऊपर कर सकती हूँ। तो यहाँ पे एक बटन प्रेस किया और उसके बाद आराम से हम इस ट्रे को ऊपर कर लेंगे और अगर नीचे करना हो तो एक प्रेस में नीचे कर लेंगे। तो मुझे एलजी में ये चीज़ बहुत अच्छी लगी। वैसे और भी आपको मिल जाते हैं ब्रांड्स में, पर इसका मुझे यूसेज थोड़ा सा आसान लगा, तो उस हिसाब से आप एडजस्ट कर सकते हो। और बाकी जो भी चीज़ें हैं वो रख दीजिए। जैसे ये शीशा का देखिए, मैंने इसमें मिल्क बॉयल किया था, इसमें मैंने राइस किया था, तो ये सब काफ़ी गंदा है और सबको मैंने वैसे ही रख दिया। और एक बार चेक कर रही हूँ कि फ़ैन अच्छे से रोटेट हो रहा है कि नहीं, वो चेक करना बहुत ज़रूरी है। तो सारे बर्तन आ गए। अब लास्ट में इसमें मैं डाल दूँगी Detergent और उसके बाद में मैं इसे वॉश करने डाल दूँगी। वहाँ पर लेवल दिया हुआ है कितने लेवल का आपको डालना है, तो वो सब चीज़ें वहाँ पर मेंशन अच्छे से की हुई है, कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो मैं अभी इसको वॉश करने जा रही हूँ टर्बो में ताकि ये कम समय लगे। और उसके साथ में मैंने यहाँ पर डाल दिया स्टीम। तो ओवरऑल हमें दो घंटा ही लगने वाला है और दो घंटे में ही सफाई हो जाएगी। तो चलिए थोड़ा वेट करते हैं और देखते हैं कि क्लीनिंग कैसी होती है। मैं आपको फाइनली रिजल्ट भी दिखाने वाली हूँ कि क्लीन अच्छे से हो भी रहा है या नहीं हो रहा। एक और अच्छा ऑप्शन लगा मुझे एलजी में, इन केस अगर आप कोई बर्तन डालना भूल जाते हो और बीच साइकिल में आपको याद आता है तो आप बीच साइकिल में भी आराम से बर्तन डाल सकते हो। साइकिल जहाँ से स्टॉप हुआ था वहीं से रिज्यूम हो जाता है, वॉशिंग मशीन की तरह ही काम करता है बेसिकली। और ये है L G ThinQ app. तो ऐप में आप चेक कर सकते हो कितने घंटे का साइकिल बचा है, आप साइकिल डाउनलोड कर सकते हो, आप ओवरऑल अपनी मशीन की हेल्थ यहाँ से चेक कर सकते हो। तो ये ऐप भी मुझे काफ़ी बेनिफिशियल लगता है, वाईफाई से आपको इसको बस कनेक्ट करना रहता है। चलिए साइकिल हमारा एंड हो गया है और अब मैं आपको दिखाती हूँ कि अंदर का क्या हाल है। तो सबसे पहले ये देखिए कितना क्लीन लग रहा है, कोई पानी के दाग धब्बे नहीं है, कहीं से कुछ पानी टपक नहीं रहा है, तो हमारा किचन ख़राब नहीं हो रहा, हमारे कोई भी आसपास के जो कबर्ड्स वगैरह हैं वो ख़राब नहीं होते हैं, क्योंकि पानी बिल्कुल ही ड्राई हो चुका है, सरफेस पूरा ही ड्राई रहता है, आप देख लीजिए। तो ऊपर से तो सब कुछ चमचमाता हुआ दिख रहा है। अब चलिए मैं आपको अंदर से दिखाती हूँ कितना क्लीन है। तो ये देखिए हमारे जो स्टील के बर्तन थे, पतीला काफ़ी साफ लग रहा है। ये वाले पतीले में पहले से ही दाग था तो वो तो ऑब्वियसली क्लीन नहीं होगा, पर ओवरऑल ऊपर से इसने काफ़ी अच्छे से क्लीन कर दिया है। शीशे के बर्तन तो बहुत अच्छे से साफ़ हो जाते हैं, जैसे ये सारे हो गए। छन्नी बहुत साफ़ हो जाती है, तो स्टील की छन्नी अगर आपकी हो या इस तरीके का कोई भी स्पैचुला आप यूज़ करते हो, मेलामाइन के बर्तन आप यूज़ करते हो, तो ये सबके लिए बहुत ही सही लगता है मुझे। पर मेन हो जाता है कि देखते हैं हेविली सॉइल्ड के साथ में क्या होता है, पर प्लेट वगैरह तो आप देख ही रहे हो कि बहुत अच्छे से साफ़ हो गया है। तो इसको मैंने बस एक बार भी स्क्रब नहीं किया था, डायरेक्टली ही डाल दिया था और क्लीन हो गया है। अब ये देखिए मेरा स्टील का कुकर है, इसको भी मैंने स्क्रब नहीं किया था आपको डेमो दिखाने के लिए। तो यहाँ पे आप देख रहे हो कि ज़्यादा अच्छे से ये क्लीन नहीं हुआ है। वैसे जनरल यूज़ के लिए आप चाहो तो हेविली सॉइल को एक बार थोड़ा सा स्क्रब कर दो, स्पेशली चाय का बर्तन, वरना क्लीन नहीं होता है। वैसे मैंने आपको डेमो दिखाने के लिए स्क्रब नहीं किया था, वरना मैं स्क्रब करके ही अंदर डाल देती हूँ चाय का बर्तन। बाकी जितना भी आप देख रहे हो स्टील का, वो सब कुछ अच्छे से साफ़ हो जाता है, चम्मच वगैरह कांटे वगैरह भी साफ़ हो जाते हैं, स्टरलाइज हो जाते हैं, तो बहुत ही अच्छा लगता है।
और यहाँ पे देखिए बस आपको नीचे का ये जो पोर्शन है इसको फ़िल्टर को क्लीन करना रहता है, हर वॉश के बाद नहीं, पर हफ्ते में एक दो बार आप कर दीजिए तो अच्छा है। तो बस फ़िल्टर को निकालिए, उसके बाद आपको रनिंग वाटर के अंदर में इसको धो देना है और वापस से अंदर डाल देना है। और ये देखिए पूरा अंदर से मशीन क्लीन है, कहीं पे भी खाने के कोई डिपॉजिट्स नहीं है, कोई दाग धब्बे नहीं है, एक्स्ट्रा आपको कुछ मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। तो वॉशिंग के साथ में क्लीन हो गया। वैसे आप मशीन को भी आपको वॉश करना चाहिए, पर वो हमेशा नहीं करना चाहिए, हफ्ते महीने में आप दो बार कर सकते हो। ओवरऑल आप देख लीजिए सारे ही बर्तन क्लीन है, सिर्फ ये चाय का बर्तन जैसा कि मैंने बताया हल्का सा गंदा रहता है तो स्क्रब करना ज़रूरी है। अदरवाइज़ जितने भी प्लेट्स हैं, शीशे के बर्तन हैं, जितने भी चम्मच कांटे वगैरह हैं, कटोरियाँ हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं आती है। सिर्फ कुकर और चाय का बर्तन, बस मुझे अभी यही दो जगह तकलीफ़ लग रही है। बाकी जो ये छन्नियाँ वगैरह होती है ये तो हाथ से क्लीन इतना होता ही नहीं था, ऑलमोस्ट नया जैसा हो चुका है। ये वाला देखिए मेरा, ये पूरा काला हो गया था पर अब कितना क्लीन है। और जैसा कि मैंने कहा शीशा का तो कोई जवाब ही नहीं है, क्लीन अच्छे से होता है। इनफैक्ट कलर वाले जो मेलामाइन के बर्तन हैं वो भी ये बहुत अच्छे से साफ कर देता है।
तो कैसा लगा आपको ये वीडियो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं आशा करती हूँ मैंने जो भी आपको इन्फॉर्मेशन दिए हैं वो आपके काम में आए और जो मन में आपके डाउट थे, जो छः पाँच चल रहा था लिया जाए नहीं लिया जाए, वो थोड़ा सा दूर हुआ हो, आपको थोड़ी सी क्लैरिटी मिली हो, क्योंकि एक बड़ा इन्वेस्टमेंट है। इतने बड़ा इन्वेस्टमेंट करने से पहले डेफिनेटली हमें किसी ऐसे इंसान से पूछना चाहिए जो ये यूज़ कर रहा है कि उसके क्या रिव्यूज़ हैं। तो आपको अंदाज़ा लग गया होगा कि क्या आप इसे ले सकते हैं या नहीं ले सकते। और जैसा मैंने आपको बताया कि ग्लास का कोई बर्तन हो, मेलामाइन वगैरह हो, स्टील हो, आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। बस आप इसमें एल्यूमिनियम वगैरह मत डालिएगा, नॉन स्टिक मत डालिएगा, बाकी कोई दिक्कत नहीं आती है, टाइम बच जाता है और आराम से हमारा काम हो जाता है। मेरा बहुत काम आसान हो गया है, चाहे मुझे खुद का बाकी का काम करना हो या वीडियो बनाना हो, मैं टेंशन फ्री हो गई हूँ। एक डिपार्टमेंट कंप्लीटली मेरे दिमाग से हट चुका है, तो काफ़ी आराम हो जाता है। तो इनकेस आप ऐसा कुछ ढूंढ रहे हो तो डेफिनेटली आप इसे परचेस करिए, मुझे नहीं लगता कि आपको पछतावा होने वाला है। पर मैं ये सिर्फ एलजी की बात कर रही हूँ क्योंकि मैंने इसे यूज़ किया है, बाकी का मुझे पता नहीं। पर मेरे हिसाब से एलजी जो है काफ़ी अच्छा है, थोड़ा सा कॉस्टली है बाकी के कंपेरिजन में, पर I think worth है। तो चलिए इसी के साथ मैं आज का ये वीडियो यहीं तक रखती हूँ। आशा करती हूँ आपको पसंद आया हो। पसंद आया हो तो एक बार ज़रूर लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं आपके लिए ऐसे ही अच्छे अच्छे प्यारे प्यारे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लाती रहूंगी। तो चलिए मिलती हूँ अगली बार। Bye bye.